बिहार के मुझफ़र पुझिले में सेफलाइटीस के कहर से मोतों का आकड़ा अब 130 तक पहुंच चुका है इस जानलेवर बिमारे के चरम पर पहुंचने के 18 दिन बाद बिहार के सियम नितिश्कुमार की आखे खुली प्यूरितों का हाल जानने के लिए वियाज मुझफ़र पुर पहुंचे जहां होस्पिटल के बाहर लोगों के गुस्षे का उन्हें सामना करना पड़ा अस्पताल के बाहर परिजनों नितिश हाय हाय और मुर्दाबाद के नारे लगाए परिजनों का आरोफ है कि हॉस्पिटल में डॉक्टरों की कभी और बदिंतजामी से इतने बच्चों की जाने गई है जो कि इसके लिए सिर्फ सरकार और हॉस्पिटल परशासन ही जिम्मदार है हॉस्पिटल में इलाज ठीक से नहीं हो पारा रोज बच्चे मर रहे हैं और सियम अब जागे हैं उन्हें वापस चले जाना चाहिए इससे पहले भी रविवार को केंद्री स्वास्त मंत्री डॉक्टर हर्श वर्धन भी मुझफर पर पहुंचे थे तब उनके सामने भी चार मासुमों ने दम तोड़ दिया था इस बिमारी का परकोप साल के तीन महीने अगस्त, सितंबर और अक्टूबर में सबसे ज़्यादा होता है लेकिन इसके रोगफां के लिए सरकार के पास कोई बहतर उपाया भी तक नहीं है इनसे फ्लाइटिस क्या है और ये कैसे अपने चपेट में लेता है आईए इस रिपोर्ट में जानते हैं इनसे फ्लाइटिस एक दिमागी बुखार है जो फ्लेवी वायरेस के संकर्मन से फेलता है ये बुखार मच्चरों के जरिये इनसानों में पहुंचता है इससे सबसे ज़्यादा बच्चे परभावित होते हैं इसकी खोच जापान में हुई थी इसलिए इसे जापानी बुखार के नाम से भी जाना जाता है सुवर और जंगली पक्षियों में भी इस बीमारी के विशाणों पाए जाते हैं इस बीमारी का पहला आसर व्यक्ति के दिमाग पर होता है दिमाग पर आसर से व्यक्ति को अक्सिजन लेने में कभी आने लगती है जिसकी वज़े से उसे सास लेने में दिक्कत होती है इसके साथ उसे तेज बुखार और सिर्दर्द की शिकायत होती है इससे परभाइद व्यक्ति के आँखे लाल हो जाती है हाथ पेरों में अकड़ंग की भी शिकायत होती है साथ ही व्यक्ति को चुछड़ेपन के साथ धकान और बेहोशी के शिकायत भी आने लगती है ये एक से चौदा साल के बच्चे और 65 साल के उपर के लोगों को अपनी चपेट में लेता है इनसे फ्लाइटी से जिन बच्चों की मोते हुई है उनमें से जादे तर महा दली समबदाय से आते हैं इसमें मुक्य रूप से मुसहर और दली चाती के बच्चे शामिल हैं जो की ज़्यादतर प्रोपोर्शन्स के शिकार हैं। इसके साथ यदिकार्यों का कहना है कि जिन बच्चों की मोते हुई हैं उनमें लगबग सबी 10 वर्ष से नीचे के हैं। मुझफरपुर के SKMCH में अब तक 90 बच्चों की मोते हुचुकी हैं। वहीं ट्रस्ट द्वरा संचालित केजरीवाल मेत्र सदन अस्पताल में 20 मोते हुई हैं। एक्यूट इंसिफलैडिस सिंड्रोम के लिए लीची में मौझूद टॉक्सिंस को भी जिमिदार माना जा रहा है। अस्पताल में अभी 330 बच्चों का इलाज चल रहा है। वहीं 100 बच्चों को डिस्चार्ज किया जा चुका है। उदर डॉक्टरों का कहना है कि बढ़ती गर्मी और अस्पताल में संसादुनों की कमी के चलते इतने बच्चों की जाने गई है। इलाज के अभाव में मासुमों की मोत का सिलसला जारी है। पर बिमारी के असलिए पकड़ क्या है इस बारे में डॉक्टर अब तक कुछ भी स्पस्ट नहीं कह पा रहे हैं। डॉक्टर ये भी नहीं समझ पा रहे है कि बच्चों को दवा किस बिमारी की दे। औस दन यहां हर तिन घंडे में एक बच्चे की मोत हो रही है। ऐसे ही दिल्चस्ट वीडियो को देखने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।